नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BYJU'S IAS में और साप्ताहिक सर्वेक्षण में अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के, जिसमें हमारा प्रयास रहता है कि हम आपको तैयार कर सकें प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, कुछ स्पष्ट उन प्रश्नों के लिए जो स्पष्ट सामने हैं और कुछ उन व्यापक सामान्य मुद्दों की ओर भी आपका ध्यान आकर्षित करें जो इन प्रश्नों को प्रभावित करते हैं, जो अंतर्राष्ट्रीय शक्ति समीकरणों को प्रभावित करते हैं, हमारे राष्ट्रीय हित से जुड़े हुए हैं। और एक ऐसा विषय हम इस बार इस संवाद के लिए चुन रहे हैं जो अक्सर उपेक्षित और अनदेखा रह जाता है। यह प्रश्न है जिसकी ओर हमारा ध्यान आकर्षित किया है हाल के अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम ने, वो मझली शक्तियों से जुड़ा हुआ है, जिन्हें अक्सर उदीयमान शक्तियां भी कहते हैं, उन्हें क्षेत्रीय प्रभुत्व की शक्तियां भी कहते हैं। और इनके बारे में हमारा ध्यान इसलिए नहीं जाता है कि अक्सर हम उलझे रहते हैं महाशक्तियों, बड़ी शक्तियों के आपसी समीकरणों, उनके बदलते संबंधों में। हाल में हुआ यह है कि जब अफगानिस्तान में तेज़ी से तालिबान का आक्रमण बढ़ा और उन्होंने लगभग ये स्थिति पैदा कर दी है कि कभी भी वो काबुल पर कब्जा कर सकते हैं, तो एक वार्ताओं का दौर ईरान में शुरू हुआ। और ये वार्ताओं का दौर तब शुरू हुआ जब दूसरी, जो इससे पहले जो वार्ताएं थीं जो दोहा में, कतार में संतिरोध आ गया था, तो ईरान ने एक बार फिर वह मंच प्रस्तुत किया जिसमें ईरान, रूस, अमेरिका, चीन और पाकिस्तान मिलकर समाधान तलाश कर सकते हैं इस उलझी हुई गुत्थी का। अमेरिका ने पहले प्रस्ताव रखा था कि ईरान उस शांति वार्ता में सुलह में के प्रयासों में भाग लेने को आए जो कतार में जारी हैं, जहां गतिरोध है, मगर ईरान के प्रतिनिधि ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया कि वो कहीं उस मेज में नहीं बैठेंगे जहां अमेरिकी बैठे हों, जो दानवीकरण करते हैं, राक्षसीकरण करते हैं ईरान का, उस पर जो आर्थिक प्रतिबंध लगाए गए हैं उनको हटाने को राजी नहीं है, उसके परमाणविक कार्यक्रम को दोबारा शुरू करने का जो आश्वासन बाइडेन ने दिया था उस पर वो स्थिर नहीं टिके रह सके हैं। तो ये सारी शिकायतें ईरान की शायद वाजिब हैं और ईरान ने जिन शांति वार्ताओं का दौर शुरू किया है, अमेरिकन चाहेंगे कि कहीं ना कहीं उसमें उनकी हिस्सेदारी रहे, वो पाकिस्तान के माध्यम से हो जो पड़ोसी है निकटस्थ, जिसकी सरहद जुड़ती है अफगानिस्तान से, और जो बाकी दो देश हैं चीन और रूस, उनके साथ अमेरिका के संबंध लगभग हाल के वर्षों में मुठभेड़ वाले रहे हैं। दोनों देशों के प्रति उसने आर्थिक प्रतिबंध लगाए हैं। चीन के साथ लगभग वाणिज्य युद्ध शुरू हो चुका है। चीन की सामरिक घेराबंदी के लिए क्वाड का प्रयास दक्षिणी हिंद महासागर में और प्रशांत क्षेत्र में चल रहा है। और ये जो कुछ प्रयास उसके इस दूसरे पश्चिमी मोर्चे पर भी हैं, उनको देखते हुए ऐसा नहीं लगता था कि चीन और अमेरिका के बीच में कोई संवाद होगा। मगर हाल के दिनों में अमेरिका ने ये संकेत दिए हैं कि वो कुछ उन सार्वभौमिक मुद्दों पर चीन के साथ परामर्श करने के लिए, समझौते के लिए तैयार है, जिन पर मानव जाति का भविष्य टिका है, जिनमें महामारी के साथ लड़ने का रणनीति हो सकती है, जिनमें धरती के बदलते तापमान की बातचीत हो सकती है। ऐसी एक स्थिति जो विस्फोटक बन सकती है वो अफगानिस्तान है। तो शायद अफगानिस्तान की संधि वार्ता के लिए भी ईरान की जो, का जो महत्व है वो अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी की समझ में आ रहा है। हम पहले ये स्पष्ट कर दें कि मध्य पूर्व में अकेला ईरान ही नहीं है जिसका दावा क्षेत्रीय शक्ति होने का है, जो अपना प्रभुत्व यहाँ स्थापित करना चाहता है। सऊदी अरब भी यही है। यदि ईरान एक शिया राज्य है, मुसलमान राज्य तो है ही, सऊदी अरब भी मुसलमान राज्य है, मगर वो सुन्नी राज्य है और शिया सुन्नी विवाद की ऐतिहासिक जड़ें सदियों पुरानी है। तो इनकी एक प्रतिस्पर्धा तो इस सांप्रदायिक भेदभाव के कारण है। दोनों ही तेल उत्पादक, तेल निर्यातक देश हैं, तो एक प्रतिद्वंदिता यहाँ इनकी इस मोर्चे पर भी है। एक समय था शीत युद्ध के दौरान जब दोनों ही राष्ट्र पक्षधर थे अमेरिका के, पूंजीवादी अमेरिका के, मगर जब से इस्लामी क्रांति ईरान में हुई और तख्तापलट रजा शाह पहलवी का निष्कासन वहाँ से हुआ, तब से ये एकता बरकरार नहीं रह सकी है जो सामरिक मोर्चे पर साझेदारी की थी सैनिक गठबंधन की। और ईरान और सऊदी अरब के बीच अनेक टकराव होते रहे हैं और कई बार लोग इन, इन टकरावों की मुठभेड़ों की याद करते हैं सदियों पहले के उन ऐतिहासिक मुठभेड़ों में जब एक या दूसरे देश ने दूसरे की भूमि पर छोटे छोटे द्वीपों पर कब्जा कर लिया था। मगर ये बात सिर्फ ईरान और सऊदी अरब तक सीमित नहीं है। यदि आप दुनिया के मानचित्र पर अन्यत्र अपनी नज़र दौड़ाएं तो आपको स्पष्ट होगा कि लगभग हर जगह आपको देखने को मिलती है एक ऐसी शक्ति, एक या एक से अधिक, जो उस क्षेत्र को अपना स्वाभाविक प्रभाव क्षेत्र मानते हैं। दक्षिण पूर्व एशिया को लीजिए तो वहाँ इंडोनेशिया है, जिसकी गिनती बड़ी आबादी वाले देशों में होती है, बड़े भौगोलिक विस्तार वाले देशों में होती है। जहाँ तक अफ्रीकी महाद्वीप का प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका को आज कोई ऐसी क्षेत्रीय शक्ति नहीं मानता जो आने वाले निकट भविष्य में एक क्षेत्रीय शक्ति की भूमिका, प्रभुत्व की भूमिका निभा सकती है। अफ्रीकी महाद्वीप के उत्तरी छोर पर इथियोपिया उभर रहा है ऐसी क्षेत्रीय शक्ति के रूप में जो प्रभावशाली भूमिका निभाना चाहता है पूरे उत्तरी छोर में अफ्रीका के और उस इलाके में जो मगरब का इलाका कहलाता है। उसकी भू राजनीतिक स्थिति कुछ कुछ वैसी ही है जैसी तुर्की की। उसकी भू राजनीतिक स्थिति ऐसी है, भौगोलिक स्थिति ऐसी है कि वो न केवल पश्चिम एशिया में बल्कि अफ्रीका में और यूरोप, अफ्रीका और एशिया के संधि क्षेत्र में भी राजनयिक भूमिका निभा सकता है, सामरिक भूमिका निभा सकता है। तो हमें दृष्टिपात करना पड़ेगा इन उदीयमान क्षेत्रीय शक्तियों पर, इथियोपिया पर और तुर्की पर। एक बार अगर यदि आप देखें तो दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप में पहले ब्राज़ील की भूमिका थी, मगर ब्राज़ील आजकल संकटग्रस्त है। तो क्या उस क्षेत्र में कोई कोई भी शक्ति ये महत्वाकांक्षा पाल सकती है कि वह क्षेत्रीय उदीयमान शक्ति होगी? एक छोटी सी बात जिसका उल्लेख करना ज़रूरी है वह यह है कि जितनी भी ये शक्तियाँ होती हैं, फिर हम वापस लौटें मध्य पूर्व की ओर, वो क्षेत्रीय शक्ति ईरान हो, सऊदी अरब या खाड़ी देश हो, इन सब की एक या स्मृति का संसार होता है, इनके ऊपर ऐतिहासिक स्मृतियों का एक बोझ लदा होता है। इन्हें लगता है कि अतीत में इन्होंने इनके बड़े बड़े साम्राज्य थे, इनमें कुछ चीज़ें यथार्थ हैं, कुछ चीज़ें फंतासी हैं, कुछ चीज़ें काल्पनिक हैं, कुछ चीज़ें बहुत समृद्ध होने के बाद इतिहास को दोबारा गढ़ा गया है, निखारा गया है, मगर कहीं ना कहीं ये स्मृतियाँ इंडोनेशिया में हैं, वियतनाम में हैं, सऊदी अरब में है, ईरान में है, इथियोपिया में है और तुर्की में है। इन उदीयमान शक्तियों का चर्चा करना बेहद ज़रूरी है। यदि ये शक्तियाँ हमारे पक्ष में हो, हमें नज़र आती हैं तो हम उन्हें उदीयमान शक्ति कहते हैं। यदि हमें वो अपने हित के प्रतिकूल लगती हैं तो हमें उन्हें पुनरुत्थानवादी या ऐसी क्रांतिकारी शक्तियाँ करते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय यथास्थिति को में हलचल मचा सकती हैं, उसको अस्थिर कर सकती हैं। जहाँ तक दक्षिण एशिया का सवाल है, कुछ समय पहले तक भारत की किससे कोई कल्पना नहीं कर सकता था कि भारत से इतर कोई शक्ति इस प्रायद्वीप में क्षेत्रीय भूमिका निभा सकती है। मगर चीन के साथ सैनिक मुठभेड़ के कारण, चीन के साथ सीमा विवाद के कारण और चीन के षड्यंत्रों के कारण पड़ोसी देशों में भारत की ये भूमिका लगभग संकुचित होती जा रही है, खासकर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के संदर्भ में। तो मुझे लगता है कि ये बात हमको अच्छी तरह गांठ बांध लेनी चाहिए कि आने वाले दिनों में अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम कहीं अधिक प्रभावित होगा इन क्षेत्रीय मझली शक्तियों से जो संपन्न हैं, जिनका एक ऐतिहासिक अनुभव है, जिनकी स्मृतियां पुराने साम्राज्य की हैं और जिनके आपसी हितों में इस क्षेत्र में ही टकराव है। तो क्या आने वाले दिनों में जब अमेरिका रण छोड़कर पीछे हट रहा है, एक अस्ताचलगामी शक्ति नजर आता है, चीन आक्रामक विस्तारवादी शक्ति के रूप में है, तो क्या अमेरिका इन क्षेत्रीय शक्तियों का प्रयोग शीत युद्ध की तरह अपने हित में कर पाएगा या चीन उस रिक्त को भरने के लिए इनको अपने साथ कर अपनी भूमंडलीय विस्तार को और भी मुठभेड़ वाला तेवर दिखलाते हुए व्यापक रूप दे सकेगा? ये चर्चा हम करेंगे इस बार और अगली बार कुछ और क्षेत्रीय शक्तियों का, और जिनसे आपके लिए समझना आसान होगा उस अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम को जो भूमंडल पर इस समय घटित हो रहा है। जब हम ईरान पर नज़र डालते हैं तो सबसे पहले हमें यह बात याद रखने की ज़रूरत है कि ईरान संसार की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। हज़ारों वर्ष पहले जब मेसोपोटामिया में, बेबीलोन में, मिस्र में प्राचीन संस्कृतियां फल फूल रही थीं, उसी समय ईरान में भी ये संस्कृति फल फूल रही थी। और यहाँ ज़ेरेक्सस महान था, यहाँ दारा महान का शासन था, और जब सिकंदर के साथ संघर्ष उनका हुआ, वो पराजित हुए, मगर भले ही अपने क्षत्रप, अपने सूबेदार सिकंदर यहाँ छोड़कर गया और कुछ यूनानी प्रभाव ईरान पर पड़ा, किंतु ईरान ने अपनी स्वायत्तता पुनः वापस हासिल कर ली और एक बड़ी शक्ति के रूप में उसकी पहचान इस क्षेत्र में होती थी। आज जब हम ईरान की बात करते हैं तो हम इन हज़ारों साल पुराने ईरान की के साम्राज्य की, उसकी परंपरा की, उसके गौरव की बात नहीं करते हैं। हमें ये भी याद रखना होगा कि इस पूरे भौगोलिक क्षेत्र में इस्लाम के आविर्भाव के बाद इस्लामी धर्मयुद्ध और विजय का एक लंबा दौर चला और जो इस्लामी खिलाफत स्थापित हुई बाइजेंटाइन साम्राज्य में और कुस्तुनतुनिया में, जो बाद में इस्तांबुल के नाम से जाना गया, तो उसके चलते दुनिया भर के मुस्लिम समुदाय के लोग तुर्की की ओर देखते थे और वो तुर्की ही था जिसकी तरफ देखता ईरान भी था। और जब ईरान की अधिकांश जनता ने और शासकों ने धर्म परिवर्तन कर इस्लाम को कबूल कर लिया, तो यहाँ के जो पुरानी फारसी संस्कृति के अग्नि पूजक ज़ोरास्ट्रियन थे वो भारत आए और आज सिर्फ वो भारत में शेष हैं, अन्यत्र कहीं नहीं शेष हैं। एक और चीज़ जो हमें याद रखनी चाहिए कि भले ही ईरान भी इस्लाम को स्वीकार करने के बाद एक मुसलमान राज्य बन गया, मगर वहाँ का अधिकांश समुदाय उस संप्रदाय का था जिसे शिया कहते हैं, और शिया और सुन्नी संप्रदाय के बीच जो खाई है ये डेढ़ हज़ार वर्ष से लगभग ऐसी चली आ रही है जो पार्टी नहीं जा सकी है। बाहरी दुनिया के लिए दोनों मुसलमान देश हैं, मगर उनका आपसी सामरिक वैमनस्य भी, सांप्रदायिक वैमनस्य भी कम महत्वपूर्ण, कम कटु नहीं है। अब यदि आप देखें तो ये पाँच सात सौ वर्ष का, आठ सौ वर्ष का इतिहास ऐसा है जब अलग अलग खिलाफतें वहाँ स्थापित हुई, कभी उमय्यद, कभी अब्बासिद, कभी फातिमिद, इन सबके, कभी रशीदी के रहते ईरान का महत्व अपेक्षाकृत कम होता गया। जब बड़े इस्लामी साम्राज्य की हम बात करते हैं तो हमें इस्लाम कबूल करने के, के बाद वाला ईरान याद नहीं आता है। भले ही तेहरान इस्लामी संस्कृति का केंद्र था, पढ़ाई लिखाई का, कला का, हस्तशिल्प का, वाद विवाद का, विज्ञान का, मगर जो शक्ति का केंद्र था वो तुर्की, कुस्तुनतुनिया, इस्तांबुल ही था। और जब इस्लाम के साम्राज्य का विश्वव्यापी विस्तार हुआ कि चीन की सरहद से लेकर स्पेन में कोर्डोबा तक, ग्रेनाडा तक, तो उसमें ईरान का लेना देना बहुत कम था। ये स्थिति बदली लगभग 19वीं सदी में, जब पश्चिमी देशों को इस बात का एहसास हुआ कि ईरान की भूराजनीतिक स्थिति ऐसी है कि ज़ारशाही वाले रूस के साथ जो शक्ति संघर्ष चल रहा था ब्रिटेन की साम्राज्यवादी ताकत का, मगर उसकी अपनी हस्ती तब भी उतनी नहीं थी जितनी रूस और ब्रिटेन के कारण थी, ज़ारशाही रूस और ब्रिटेन के कारण थी। और कुछ अन्य यूरोपीय शक्तियां भी वहाँ सक्रिय थीं, जर्मन जैसे थे, जो चाहते थे कि वहाँ उनको रेल की पटरियाँ बिछाने का मौका मिल जाए, वो लाभ उठा सकें एक यूरोपीय शक्ति को दूसरे के खिलाफ लड़ाने भिड़ाने में, खुद अपने हितों को खतरे में डाले बिना। तो क्योंकि ईरान एक तरफ पहुंचता है लाल सागर में, एक तरफ पहुंचता है फारस की खाड़ी में, तो जो जलमार्ग यूरोप को जोड़ते हैं एशिया से, उसकी संदर्भ में वो बहुत बेहद महत्वपूर्ण है। कुल मिलाकर ईरान का महत्व बढ़ना शुरू हुआ, मगर वास्तव में ईरान की हस्ती बढ़ी प्रथम विश्व युद्ध के बाद जब एक नए राजवंश की स्थापना वहाँ हुई, पहलवी वंश की, तो जिसके उत्तराधिकारी सबसे यशस्वी जब तक रहे वो ताकत में रज़ा शाह पहलवी थे। मगर वास्तव में जब ईरान का महत्व बढ़ा तो वो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद बढ़ा, जब पश्चिमी ताकतों को पता चला कि ईरान के पास न केवल खनिज संसाधन है बल्कि बहुत बड़ी मात्रा में तेल और गैस का भंडार भी है। तो उस समय दो विकास हो रहे थे। एक तो कुछ जनतांत्रिक शक्तियां उभर रही थी ईरान में जो राजशाही के खिलाफ थी, वहाँ प्रथम निर्वाचित प्रधानमंत्री मुसाद्दिक थे, मगर अमेरिकनों को और अंग्रेज़ों को लगता था यदि वहाँ वास्तव में जनतंत्र आ गया तो उनके जो तेल से जुड़े सामरिक हित हैं, आर्थिक हित हैं, न्यस्वार्थ हैं, उनको नुकसान होगा। तो एक तख्ता पलट सीआईए के की साजिश के अनुसार हुआ, मुसाद्दिक को हटा दिया गया, उनकी हत्या हो गई और वहाँ जो रज़ा शाह पहलवी थे वो अधिक ताकतवर तानाशाह के रूप में उभरे। उनके संबंध बड़े अच्छे बने रहे अमेरिकनों के साथ, ब्रिटेन के साथ, जब तक तेल कंपनियों का नियंत्रण इन देशों के हाथ में था। जब उन्होंने खुद तेल की कमाई से अपनी शक्ति का प्रक्षेप अन्यत्र पड़ोस में और और जगह करना चाहा तो पश्चिमी देशों को लगा कि उन पर अंकुश लगाना ज़रूरी है। उन्होंने अपनी तेल संपदा से जो काम किए उनमें कुछ निश्चित रूप से अच्छे थे। संरचनात्मक ढांचे का विकास किया गया, शिक्षा और चिकित्सा की उत्कृष्ट सुविधाएं कम से कम तेहरान में सुलभ कराई गईं, एक आधुनिकीकरण का दौर शुरू हुआ, एक खुलेपन का मिजाज वहाँ आया और जो कट्टरपंथी इस्लाम के तत्व थे उन पर अंकुश लगाया गया। मगर ये बात हम न भूलें कि जो कुल मिलाकर ईरान की जनता थी उसका संस्कार कट्टरपंथी शिया इस्लाम वाला ही था। तो जो मुल्ला मौलवी थे वो शाह की आलोचना कर रहे थे। शाह ने अपने आलोचकों को बहुत सख्ती से उनका दमन किया और आयतुल्लाह खुमैनी को भी वहाँ से भागकर शरण लेनी पड़ी फ्रांस में। ये स्थिति कमोबेश चलती रही जब तक बूढ़े होते, बीमार होते शाह अपनी गद्दी को बचाने में असमर्थ नहीं हो गए। वास्तव में उन्नीस सौ उन्यासी का वर्ष एक ऐसा वर्ष है जब इस्लामी क्रांति सफल हुई ईरान में, उसका नेतृत्व किया आयतुल्लाह खुमैनी ने, जो फ्रांस से लौट आए। उनके समर्थकों का पहले दमन करने का क्रूरता से प्रयास किया शाह रज़ा पहलवी ने, उनकी गुप्तचर सेवा ने, पुलिस ने, सेना ने, मगर इसमें उन्हें सफलता नहीं मिली और अंततः उन्हें देश छोड़कर बाहर जाना पड़ा। अब यहाँ पर अमेरिकनों को यह लगा कि ईरान का इतनी तेज़ी से नाटकीय कायाकल्प हो रहा है कि उनके सामरिक हितों को नुकसान हो सकता है, सैनिक गठबंधनों में उनकी स्थिति कमज़ोर हो सकती है जो सेंटो जैसे हैं, और तब तक जो रूस था वो उसका कायाकल्प शुरू नहीं हुआ था, सोवियत साम्राज्य का विघटन भी तब तक नहीं हुआ था, अफगानिस्तान में रूसी सेनाओं का हस्तक्षेप भी नहीं हुआ था। तो ये कुल घटनाक्रम ऐसा था कि अमेरिकियों को लगा कि उन्हें निश्चित रूप से हटाने का प्रबंध करना चाहिए आयतुल्लाह खुमैनी को और इस्लामिक क्रांति को रोकना चाहिए। तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति कार्टर ने सैनिक हस्तक्षेप की एक योजना बनाई। उसका कारण ये था कि अमेरिका के साथ अपने संबंधों को की कटुता को देखते हुए आयतुल्लाह खुमैनी ने घेराबंदी कर दी थी तेहरान में अमेरिकी राजदूतावास की। शुरू में साठ से अधिक राजनयिक वहाँ बंधक थे। बाद में महिलाओं और बच्चों को छोड़ दिया गया, मगर तब भी पचास से अधिक बंधक वहाँ थे जो लगभग साल भर तक बंधक बने रहे। कार्टर ने जिन हेलीकॉप्टर सैनिक बख्तरबंद हेलीकॉप्टर को वहाँ भेजा, उनमें खराबी आ गई, वो इस बदले परिवेश में काम नहीं कर पाए। ये सैनिक हस्तक्षेप जो था वो बहुत बुरी तरह असफल हुआ। एक हेलीकॉप्टर टकरा गया अपने ही एक मालवाहक विमान के साथ, सात आठ अमेरिकी मारे गए और बड़ी भद हुई अमेरिका की। उसकी महाशक्ति की सीमाएं बिल्कुल स्पष्ट हो गई, टेक्नोलॉजी की असफलता भी सामने आ गई। कार्टर को यह स्वीकार करना पड़ा कि ये रणनीति उनकी गलत थी और कई लोगों का मानना है कि कार्टर का पूरा निर्वाचन इसीलिए नहीं हो पाया, ईरान की जो का संकट था उसका सामना करने में वो असमर्थ रहे थे। मगर यहाँ दूसरा पक्ष ये है, अमेरिका की स्थिति 1980 के आते आते खिसियाई बिल्ली खंबा नोचे वाली जैसी होती जा रही थी। उन्होंने ईरान पर किसी न किसी तरह काबू लगाने के लिए, अयातुल्लाह खुमैनी को वहाँ से हटाने के लिए, ईरान को कमज़ोर करने के लिए भड़काया इराक के तानाशाह सद्दाम हुसैन को। और शुरुआत हुई 1980 में उस ईरान इराक युद्ध की जो आठ वर्ष से कुछ ज़्यादा समय तक चला, जिसमें लाखों सैनिक हताहत हुए, दोनों ही देशों को एक बहुत भारी कीमत इसकी चुकानी पड़ी, मगर कोई नतीजा इस युद्ध से निकल नहीं पाया। हाँ, दोनों देश कुछ समय के लिए उनका आर्थिक विकास अवरुद्ध हो गया, उनकी स्थिति कमज़ोर ज़रूर हुई। पहले सद्दाम हुसैन ने हमला किया, उसके नाटकीय हमले से ईरानियों को चकित रहना पड़ा, वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ी इराकी सेनाएं, खुर्रम शहर पर उन्होंने काबू कर लिया, पर जो अमान नामक स्थान निकटवर्ती तेल संयंत्र था उस पर वो काबू नहीं कर पाए। और जब ईरान ने, इराक ने कल्पना नहीं की थी कि ईरान जब जवाबी हमला करेगा तो उन्हें लगता था कि वो अनुभवहीन किशोर सैनिक हैं जिनमें सिर्फ जज्बा धार्मिक उन्माद का है, मगर उनका जो ईरानियन रिवोल्यूशनरी गार्ड थी, उनका क्रांतिकारी जज्बा, इस्लामी जज्बा, शहादत का जज्बा इतना मजबूत था कि उन्होंने खदेड़ दिया इराकी सेना को वापस सीमा के पार और बढ़ घुस आए इराकी भूमि पर। मगर जब एक बार वो इराकी भूमि पर घुसे तो फिर एक जिच की स्थिति हो गई, क्योंकि इराकी सेना के पास हथियार आदि अधिक थे, सैनिक लड़ाई का अनुभव अधिक था, वो अपनी ज़मीन की रक्षा के लिए लड़ रहे थे। तो फिर दो साल में ये स्थिति फिर जिच में बदल गई। युद्ध आठ साल से कुछ अधिक समय तक चला, मगर इसका कोई जो लाभ पश्चिमी शक्तियों ने सोचा था वैसा नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर है कि आप ये कह सकते हैं कि इराक में सद्दाम हुसैन का अंत अंत की शुरुआत यहाँ से हो गई, उसका राक्षसीकरण और दानवीकरण संभव हो गया। ईरान ने अपनी प्रतिरोध की क्षमता प्रदर्शित की अंतर्राष्ट्रीय मंच पर। इस युद्ध के अनुभव के बाद अपनी इज्जत को बचाने के लिए, बढ़ाने के लिए फिर सद्दाम को हमला करना पड़ा कुवैत पर। वो कुवैत के तेल संसाधनों पर कब्जा करना चाहते थे। उनका दावा ये था कि ऐतिहासिक दृष्टि से इन इस भूभाग में उन्हीं का कब्जा होना चाहिए था, मगर ये ऐतिहासिक साम्राज्य की जो स्मृतियाँ थीं उसमें अब उनकी उनको सहानुभूति पश्चिम से नहीं मिली। तीस पैंतीस पश्चिमी देशों ने एक जमघट बनाया और एक बहुराष्ट्रीय हस्तक्षेप की भूमिका बनाई, इराक पर आर्थिक प्रतिबंध लगाए और यहाँ से इस जो थोड़े समय ही चला था खाड़ी युद्ध, मगर उसमें फ्रांसीसियों ने और अन्य शक्तियों ने अपने आयुधों का प्रदर्शन किया। तो लोगों ने कहा कि शायद ये उन आयुधों के विज्ञापन के लिए, स्कड मिसाइल्स आदि के लिए एक विज्ञापन का मौका था जिसके लिए इस युद्ध को लड़ाया गया था। और पहली बार इस युद्ध का उसी समय तात्कालिक प्रसारण टेलीविज़न पर भी हुआ, केबल नेटवर्क के कारण। तो ये एक ऐसा युद्ध था जो वियतनाम युद्ध के समय उसका कुछ समय बाद ही देखने सुनने को मिलता था कि कहाँ क्या हो रहा है, मगर इस समय जब घटनाएं घट रही थी उसी समय ये हो रहा था। और इन दो युद्धों के दौरान, ईरान युद्ध के दौरान और खाड़ी युद्ध के दौरान, ये आरोप भी सद्दाम हुसैन पर लगाया गया कि वो अपनी अपनी ही जनता के विरुद्ध रासायनिक वर्जित हथियारों का प्रयोग कर रहे हैं, वो कुर्दों का वंशनाशक नरसंहार कर रहे हैं। और कुर्द एक ऐसी अल्पसंख्यक समुदाय है जिनकी बस्ती तुर्की, इराक और ईरान के बीच में बिखरी पड़ी हुई है। ये स्थिति आज तक नहीं बदली है और शायद हमें ये स्वीकार करना पड़ेगा कि ईरान और इराक के बीच भी जो टकराव हो सकता था, मगर चूंकि सत्ता परिवर्तन के बाद जिस बुरी तरह से अमेरिका ने इराक को तबाह किया है, उसके संसाधनों पर कब्जा किया है, उसकी तेल उत्पादन और निर्यात क्षमता को नष्ट किया है, वहाँ गृहयुद्ध की स्थिति निरंतर चली आ रही है, वहाँ भी जो सुन्नी नेता और सुन्नी शासक और बहुसंख्यक शिया समुदाय के बीच का संघर्ष था, जिनको ईरान से समर्थन मिलता था, वो भी हमें याद रखने लायक है। मगर जब इराक की भूमिका हट गई इस क्षेत्र से एक प्रमुख शक्ति के रूप में, तो ईरान लगभग अकेला यहाँ बचा रहा है जो प्रभावित करना चाहता है उस घटनाक्रम को इस क्षेत्र में। अब पश्चिम वाले ये सोचते थे कि ईरान की जनता आधुनिक मिजाज की है, इस्लाम को पसंद नहीं करती है, जनतंत्र की हिमायती है, वो आयतुल्लाह खुमैनी का विरोध करेगी। तो जब भी कोई प्रदर्शन ईरान में होता था, उसका सामाजिक माध्यम पे, इंटरनेट आदि पर बहुत प्रचार प्रसार होता था, जैसे स्प्रिंग, अरब स्प्रिंग का होता था। मगर कुल मिलाकर अपने विरोधियों पर आकृष्ट जनता पर नियंत्रण पाने में खुमैनी और उनके उत्तराधिकारी सफल रहे हैं। एक टकराव जो यहाँ है वो ईरान के परमाणविक कार्यक्रम को लेकर है और विडंबना यह है कि ईरान का परमाणविक कार्यक्रम आरंभ हुआ था शाह रज़ा शाह पहलवी के शासनकाल में, जब अमेरिका ने उनको ये सहायता देकर इसकी शुरुआत की थी। मगर उन्नीस सौ उन्यासी में जब इस्लामी क्रांति सफल हुई तो अमेरिका ने अपने हाथ खींच लिए, पर ईरान ने यह फैसला कर लिया था कि यदि उसे एक क्षेत्रीय ताकत बनना है, उसे अपनी प्रभुसत्ता स्थापित करनी है, अपनी अपना अस्तित्व बचाना है, तो उसे परमाणविक कार्यक्रम जारी रखना होगा। तरह तरह के प्रतिबंध ईरान पर लगाए गए। सबसे ज़्यादा चिंतित इसराइल था, जिसे लगता था कि यदि ईरान के पास परमाणविक अस्त्र आ गए तो उसका अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। ईरान से चिंता सऊदी अरब को भी थी, और ईरान क्रमशः बाध्य हुआ चीन से कुछ परमाणविक टेक्नोलॉजी प्राप्त करने के लिए, बजरिए पाकिस्तान से कुछ तस्करी के जरिए, और इससे निरंतर अमेरिका की आशंकाएं ईरान के प्रति बढ़ती चली गई। ये स्थिति लगभग टकराव की बहुत समय तक चलती रही। 2012-13 के आसपास जब ओबामा आए तो उन्हें लगा कि ये स्थिति अनिश्चित काल तक नहीं चल सकती, ईरान के साथ भले ही मैत्री न हो मगर सहयोग या संवाद की ज़रूरत है। तो उन्होंने एक बहुपक्षीय समझौता तैयार किया जो बहुआयामी था, जिसे पी फाइव प्लस वन भी कहते हैं, कि सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य और जर्मनी मिलकर और यूरोपीय समुदाय भी पर्दे के पीछे से इसमें शामिल रहा कि ईरान को इस बात के लिए राज़ी किया जाए कि वह ये आश्वासन दे कि वह अपने परमाणविक संयंत्रों की के निरीक्षण की अनुमति देगा, वो ये बात स्वीकार करेगा कि वो परमाणविक अस्त्र नहीं बनाएगा, परमाणविक ऊर्जा का मात्र शांतिपूर्ण उपयोग करेगा और जो यूरेनियम को समृद्ध करना होता है उसको एक चार पाँच प्रतिशत से ऊपर नहीं ले जाएगा। ईरान इस बात के लिए राज़ी हो गया था, मगर जैसे ही राष्ट्रपति ट्रंप निर्वाचित हुए उन्होंने ओबामा की बेवकूफ़ी करार करते हुए इस समझौते को रद्द कर दिया और कुछ अतिरिक्त आर्थिक निषेध ईरान पर लगा दिए। अब आज स्थिति यह है कि बाइडेन ने अपने चुनाव अभियान के दौरान ये इस बात की घोषणा की थी कि वो ईरान के साथ भी पुराने समझौते को जारी रखने के लिए पुनर्जीवित करने का प्रयास करेंगे, क्योंकि ओबामा के कार्यकाल में उपराष्ट्रपति के रूप में उनकी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका इस संबंध में रही थी। मगर जब यह वो निर्वाचित होकर व्हाइट हाउस में आ गए तो उन्हें लगा कि वो इस वादे से अब मुकर सकते हैं, अन्यथा उनके देशवासी उन्हें कमज़ोर राष्ट्रपति समझेंगे। और ईरान का आज दावा ये है, उन्होंने कहना शुरू कर दिया बाइडेन ने कि ईरान कुछ पेशकश करे, पहल करे तो अमेरिका प्रतिबंधों को हटाएगा। ईरान का ये कहना बिल्कुल जायज़ लगता है कि जो अतिरिक्त प्रतिबंध ट्रंप ने थोपे थे उनको यदि अमेरिका हटाएगा तो कुछ पहल सद्भावना बढ़ाने के लिए, विश्वास परस्पर बढ़ाने के लिए ईरान भी करेगा। एक और उलझी गुत्थी इसके साथ ये है कि इसराइल की साजिश यह रहती है कि वह अंतर्राष्ट्रीय दबाव से ईरान की नीति की बदलने की प्रतीक्षा न करें, बल्कि उनकी जो खुफिया एजेंसी मोसाद है वो अक्सर इस बात का श्रेय लेती है, भले खुल्लम खुल्ला स्वीकार न करती हो, कि उन्होंने ईरान के चोटी के परमाणविक वैज्ञानिकों की हत्या की है, उनके संयंत्रों में तोड़फोड़ की है। इस बात को भले ही ईरान खुलकर स्वीकार न करता हो, मगर जितनी दुर्घटनाएं उनके संयंत्रों में घटी हैं, जितनी बड़ी संख्या में उनके चोटी के परमाणविक वैज्ञानिक मारे गए हैं दुर्घटनाओं में और हत्याओं में, उसको देखते हुए ऐसा नहीं लगता कि ये स्वाभाविक है। तो ईरान ने धीरे धीरे ये कहना शुरू कर दिया, यदि पश्चिम अपने समझौते का हिस्सा का पालन नहीं करता, तो हम क्यों एक पक्षीय पालन करेंगे। उन्होंने यूरेनियम को भी समृद्ध करना बढ़ाना शुरू किया है और आज वो लगभग बीस प्रतिशत बढ़ा चुके हैं, जहां से परमाणविक अस्त्र बनाने के लिए पहुंचना बहुत निकट है। अब ये कुल घटनाक्रम ऐसा है, जब आज नए ईरानी राष्ट्रपति के निर्वाचन के बाद, रईसी के बाद, जिनके साथ दक्षिणपंथी अधिक कट्टर सलाहकार और नेता सामने आए हैं, क्या ईरान जो उसने आयोजन किया है तालिबान को बुलाकर रूस और चीन के साथ एक वार्ता शुरू करके अफगानिस्तान संकट पर नियंत्रण पाने के लिए, तो क्या वो अफगानिस्तान तालिबान से शुरू कर अपना प्रभाव क्षेत्र अन्यत्र बढ़ा सकता है इस क्षेत्र में, जो उसके इशारे पर मिलिशिया काम कर रहे हैं, उसके दिए हथियारों से दक्षिणी यमन के हाउदी सऊदी ठिकानों पर हमला कर रहे हैं। हाल में एक इजरायली तेल वाहक टैंकर पर हमला हुआ था। तो क्या ये स्थिति ऐसी ही चलती रहेगी या इसमें कोई परिवर्तन होगा, ये हमें देखना होगा, क्योंकि इसी क्षेत्र में एक और खिलाड़ी भी है, सऊदी अरब। जब हम सऊदी अरब की तरफ देखते हैं तो हमें फिर एक बार ये बात याद आती है कि ईरान की तरह ही भले ही सऊदी अरब का दावा सदियों पुरानी, हज़ारों साल पुरानी सभ्यता के वारिस होने का हो, भले ही वो इस्लाम के सबसे पवित्र तीर्थों का संरक्षक हो, उसका प्रभाव स्वाभाविक रूप से पूरे मुस्लिम समुदाय में बहुत बड़ा हो, मगर कहीं ना कहीं हमें ये बात स्वीकार करनी ही होगी कि आज का जो सऊदी अरब है उसका कोई नाता उस ऐतिहासिक अरब भूभाग से नहीं है, जब एक एक शाही परिवार के रूप में वहाँ एक राजवंश की स्थापना नहीं हुई थी। ऐसा प्रथम विश्व युद्ध के बाद ही हुआ। जो एक ब्रिटेन का गुप्तचर था जिसे लॉरेंस ऑफ अरेबिया का नाम दिया जाता है, उसने अपनी इच्छानुसार एक दुस्साहसिक सैनिक की तरह, जिसको अरबों से बड़ा प्रेम था, अरब जीवन शैली उसने अपना ली थी, यहाँ इनके राज्यों के भाग्य विधाता बनकर अपनी भूमिका तय की और उसकी सलाह को मानते हुए, या एक ग्लुब पाशा नाम के एक और बरतानवी राजनयिक थे, उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के बाद इन राज्यों में अपना प्रभुत्व बढ़ाने के लिए पेशकश शुरू की थी। हमें फिर ये बात याद रखनी चाहिए कि प्रथम विश्व युद्ध से द्वितीय विश्व युद्ध के अंत तक भी कोई बड़ी भूमिका सऊदी अरब की नहीं रह सकी थी। सऊदी अरब की भूमिका अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में तब बढ़ी जब 1950 के दशक में ये बात पता चली कि यहाँ कितने बड़े पैमाने पर तेल और गैस के संसाधन हैं। सऊदी अरब दुनिया का दूसरे सबसे बड़ा तेल उत्पादक है और सबसे बड़ा तेल निर्यातक है। इससे अधिक तेल का उत्पादन सिर्फ अमेरिका करता है, पर निर्यातकों में ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जहाँ तक इसके तेल गैस भंडार का प्रश्न है, वो किस पायदान पर खड़ा है, ये चीज़ बदलती रहती है, नई नई खोजें होती हैं, नई नई टेक्निकों का विकसित होती हैं, तो उस बहस में हम नहीं पढ़ना चाहेंगे। मगर आज भी अपनी तेल संपदा के कारण एक बेशुमार अमीर रियासत सऊदी अरब है। मगर बेशुमार अमीर रियासत होने के साथ साथ वो एक निरंकुश राजशाही द्वारा शासित क्षेत्र भी है और भले ही उसका भौगोलिक विस्तार कई हज़ार वर्ग मील भूभाग पर है, मगर वहाँ की आबादी बहुत सीमित है और जो आबादी सीमित है वहाँ लगभग एक करोड़ का आंकड़ा छूने को वहाँ की आबादी है, मगर उनमें सिर्फ ऐसा है कि एक करोड़ की आबादी में बीस लाख ही सऊदी अरब हैं, बाकी अस्सी लाख जो लोग हैं वो अप्रवासी हैं, जो कुछ भारत से हैं, कुछ पाकिस्तान से हैं, कुछ बांग्लादेश से हैं, कुछ नेपाल से हैं, कुछ फिलीपींस से हैं, कुछ यूरोपीय देशों से हैं। उनके पास इतना पैसा है वो जो चाहें अपनी इच्छा अनुसार भोगविलासी जीवन यापन शैली के लिए लोगों को ला सकते हैं। मगर वो चूंकि निरंकुश राजशाही है तो राज परिवार के साथ जुड़े हुए लोग, दरबार के साथ जुड़े हुए लोग, जो ऊंचे पदों पर सैनिक अधिकारी हैं, वो एक भ्रष्टाचार भी वहाँ व्याप्त है और वो इस तरह का आचरण न केवल अपने देश में बल्कि अन्यत्र भी करते हैं कि पैसे के बल पर सब कुछ खरीद सकते हैं, न्याय भी और अन्यत्र भी। वहाँ मानवाधिकारों के हनन का बार बार आरोप लगता है, जैसे खशोगी नाम के सऊदी मूल के अमेरिकी पत्रकार की हत्या जब तुर्की में कर दी गई थी तो वो एक बड़ा भयंकर घोटाला हुआ था जिसके तार सीधे सीधे युवराज M B S Mohammed bin Salman तक पहुँचते थे और वो धब्बा आज तक धुल नहीं सका है। इसके अलावा वहाँ राज परिवार के राजकुमारों को कैद होती रही है, वहाँ की जो राजकुमारियाँ हैं उनको उनके प्रति लिंग भेदी अन्याय होता रहा है। ये सारी उदाहरण सामने आए हैं। एम बी एस का प्रयास, मोहम्मद बिन सलमान का प्रयास ये रहा है कि वो अपनी छवि सुधारें और कहें कि मैं अपने देश को आधुनिक बना रहा हूँ, मैं उसको एक जनतंत्र की ओर धीरे धीरे ले जाना चाहता हूँ। मगर ये बात किसी से छुपी नहीं है, खासकर नौ ग्यारह की कट्टरपंथी अल कायदा के हमले के बाद वर्ल्ड ट्रेड टावर्स पर, कि जो इस्लामी कट्टरपंथी दानव का जन्म हुआ है अलकायदा, वो सऊदी अरब से ही हुआ है। और इस आतंकवाद की गंगोत्री जो चारों दिशाओं में बह रही है, वो वहाबी इस्लाम की कट्टरपंथी आक्रामक, वो पेट्रो डॉलर्स के आधार पर ही दुनिया भर में फैल रही है। आज जहाँ कहीं भी आप इस्लामी कट्टरपंथी को देखते हैं, वहाँ कहीं ना कहीं सूत्र, वो I S I S हो, वो दशेष हो, वो बोको हराम हो, वो हरकतुल इस्लाम हो, वो अल-शबाब हो, कहीं ना कहीं वो सऊदी अरब से जुड़ता है। तो इस पक्ष को हम देखा नहीं कर सकते हैं। सऊदी अरब आज खुद इस बात के लिए सतर्क है कि जब तेल संपदा चुक जाएगी तब क्या उसके उसका भविष्य होगा, तो उसने वैकल्पिक अपनी अर्थव्यवस्था के लिए सोचना शुरू कर दिया है, पर्यटन के बारे में सोचना शुरू किया है, नई तकनीक के बारे में सोचना शुरू किया है, इसराइल के साथ अपने संबंधों को सुधारना शुरू किया है। न केवल इसलिए कि वो तनाव को घटाना चाहता है, बल्कि चाहता है जो ईरान का दबाव उसके ऊपर है उसको वो कम कर सके। मगर कहीं ना कहीं ईरान की तुलना में सऊदी अरब की क्षमता इस क्षेत्र में एक प्रभावशाली शक्ति के रूप में उभरने की सीमित है। उसका कारण यह है कि अपने दुस्साहसिक दौर में जो हमले किए थे उसने दक्षिणी यमन पर, उस युद्ध को किसी नतीजे तक ले जाने में वो सफल नहीं हुआ है। और जो वहाँ की वैधानिक सरकार थी वो शरण लेकर निरंतर बची रह रही है सऊदी अरब में ही। और जो सऊदी हौदी बागी हैं वो ईरान की सहायता से जो हथियार उन्हें मिले हैं, ईरान सऊदी अरब पर ठिका निशाने साधते रहे हैं। अभी हाल में उन्होंने एक इजरायली तेल वाहक टैंकर पर निशाना साधा था। तो इस संकट का सामना करने में सऊदी असमर्थ रहे हैं।
और सऊदी कुछ भी कहें, आज उनकी स्थिति वो नहीं है जो शीत युद्ध के दौरान थी, जब वो सेंटो के बगदाद पैक्ट के सदस्य थे और अमेरिका के लिए उनको अपने साथ रखना अमेरिका की मजबूरी थी। अब आज अमेरिका जब हट रहा है दुनिया के हर रण क्षेत्र से, तो उसने अफगानिस्तान में कहना शुरू कर दिया है ये तो अफगानों की लड़ाई है, खुद लड़े वो उसे। और जब सऊदी अरब के ऊपर कोई संकट मंडराता है तो ट्रंप ने तो ये भी कहा था यदि मैं चाहूँ और अपना समर्थन वापस ले लूँ तो दो हफ्ते में वहाँ शाही परिवार भी नहीं रहेगा और सऊदी अरब की स्वायत्तता का भी अंत हो जाएगा। अब ये बड़बोलापन ट्रंप का भले ही रहा हो, किंतु आज भी तेल संपदा के शोधन, दोहन, उसके निर्यात के लिए जिस टेक्नोलॉजी पर सऊदी अरब निर्भर है वो पश्चिमी देशों की बड़ी तेल कंपनियों की ही है। तो उनकी स्वायत्तता पर एक सवालिया निशान हमेशा लगता रहेगा। और एक और उनके मुकाबले में शक्ति खड़ी हो रही है जिसका चर्चा हम अगली बार आपके साथ करेंगे, जो तुर्की है, जो एक इस्लामी ताकत है, जिसकी ऐतिहासिक स्मृतियां प्राचीन साम्राज्यों की हैं। इस सब को देखते हुए ऐसा नहीं जान पड़ता कि निकट भविष्य में ईरान को रोकने का, प्रतिरोध का काम सऊदी अरब मिलकर कर सकेगा, इसराइल के साथ भी और अमेरिकी समर्थन के साथ भी। मगर चूंकि हमारे संबंध बहुत मधुर रहे हैं सऊदी अरब के साथ, वहाँ से उन्होंने हमें तेल का निर्यात भी किया है, हमारे प्रधानमंत्री को बारंबार अलंकृत भी किया है, मगर कुल मिलाकर उनका जो मिजाज है वो इस्लामी देशों के साथ भाईचारे का रहा है और भारत के साथ मैत्री की सीमाएं स्पष्ट हैं। भले उन्होंने पाकिस्तान पर अंकुश लगाया है, पाकिस्तान से उधार वापस लेने की पेशकश की है, मगर भारत के लिए इतने भर से संतुष्ट होना कठिन है। हमें इस पूरे भूभाग पर एक गहरी पैनी दृष्टि बनाए रखनी पड़ेगी।